वैस्णोवी ईजी लाइफ में आप सबका स्वागत है आज हम होम मेट एक रेमेडी बनाने जा रहे हैं जो बहुत ही एकदम सठीक असर करता है फायदा करता है तुरंत ही और गर्मियों में बहुत ठंडक लाता है ओ है हमारा ये मुल्धानी मिट्टी और दही दो चीज से हम बनाएंगे इसमें कई तरह के प्रकतिक तत्व पाये जाते हैं जैसे सिलका, लोया, कैल्सियम, मैगनिसियम ये सब तत्व पाये जाते हैं जो हमारे इसकिन को बहुत असर करता है और एंटी सेप्टिक गुड़ भी पाया जाता है इसमें जो बैक्टेरिया को हटाने में फायदा करता है चाहे वो पूरे बोड़ी में कोई प्राबलम हो पोड़ा फुंशी हो या चेहरे पे आपके काले धब्बे छूरियां जाईयां पिंपल्स सब दूर करता है आप इसे डेली भी उच कर सकते हैं आपको अगर टाइम हो तो कोई साइड एफेक्ट नहीं करता ह दो और है और नहीं तो इसे हब दने दो- तीन-तीन दिन करे तब यह भी बहुच जबर ज़स्ट फायदा करता है आप अब बार इसे आज मा के देखने और हम इसको बनाएंगे कैसे बनाना है और यह हमने मुलतानी मिठ्टीलिया है और दही है इस मुलतानी मिठ्टीको एक soft paste तयार हो जाता है इसके बाद दही ले रहे हैं और दो चेप मचे मुलतानी मिट्टी ले लिए दही बहुत खटा नहों दो तीन दिन की बासी दही नहों ठीक ठाफ हो मीडियम में आप इसमें दही डाल लें दही भी बहुत ठंडा होता है इसमें भी कई परकार के तत पा जाते हैं फिर इसको अच्छा पेस्ट बना ले इसको इतना soft बनाओ जैसे आप अपने face पे कोई क्रीम लाते हो उस्तरस बनाओ अगर कोई ये मुलतानी मिट्टी दरदरी रह जाएगी तो आपके चेहरे पे छिल जाएगा तो इसको यूज कैसे करते हैं अब बता रहे हैं जिस जगह दाग धब्बे हो उस जगह पे आप इसको ऐसे लगाएं अगर आप अपने face पे लगा रहे हैं face पैक की तरह ऐसे लगा के चेहरे पे ऐसे छोड़ दें कम से कम 15-20 मिनिट के लिए या जब तक ये सूख न जाए तब तक इसको ऐसे ही रहने दें सूख जाए जाबून उगरे नहीं उच करना है ऐसे 15-20 मिनिट रहने दें मतलब ये 90% सूख जाए उसके बाद आप इसको धोएं इसको लगाने से पाले अपने चेहरे को बहुत अच्छी तरह से धो लें चेहरे पे कोई गंदकी ना रहे जैसे बाहर से आए हो तो बुल मिटती या सु पाले अपने फेश को अच्छी तरह से धो कर तब इसको यूज करें ये 90% सूख जाए उसके बाद आप ठंडे पानी से अच्छी तरह से दो लें और डेली यूज करें जिसकी तचा जूली सी लटकी सी होती है लटकी चेहरा वो भी टाइट हो जाता है बहुत फायदा करता है ये मुलतानी मिट्टी हमने पाले इसको थोड़ा सा साउधानी से बनाना है मिट्टी भीगा दे अच्छी तरह अच्छा पेस्ट बन जाए या पॉडर ले आए थोड़ा सा दही नार्मल डाले खटी दही ज्यादा नहों इसका पेस्ट बनाए फिर यूज करें इसका सब्सक्राइब जरूर कर लेना बेल आइकन बटन को भी दबा लेना जिससे हमारे आगे आने वाली कोई नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए